हे नौ सुकुमारी श्री प्रियाजू, आप कृपा करके हमारे नेत्रों में बस जाओ। जड़ चैतन्य कुछ न दिखाई दे, जिधर देखूं आप गलबहियां दी हुई प्रिया प्रीतम दिखाई दे। और लाडली जू, आपने तो अखिल कोटि ब्रह्मांड नायक परात्परी इस घनश्याम को जीत लिया और हम इसी गर्व में हैं कि हमारी स्वामिनी ऐसी महामहिम महिमा में। तो स्वामिनी जी, आपका बल धारण करके हमने वेद के सिद्धांतों का भी त्याग कर दिया और अन्य भाव वाले मार्गों का उपदेश करने वाले संतों की भी बात नहीं सुनी, केवल आपके नाम रूप लीला धाम का आश्रय लिया। तो हे लाडली जी, अब तो हमारी बांह पकड़ लो, क्योंकि मेरा कोई सहयोगी नहीं है, परमार्थ में किसी का कोई सहयोगी नहीं है। एकमात्र हरि और हरि के प्रेम में डूबे हुए रसिक जन के सिवा हमें परमार्थ का सहयोग नहीं मिल सकता। जीवन की सबसे बड़ी सिद्धि है जिसने न कभी संसार में किसी को दोस्त बनाया और न किसी को दुश्मन बनाया। सबसे बड़ी सिद्धि है सबसे मित्रवत व्यवहार करना, पर मित्र किसी को ना मानना, निर्मम रहना, सब पर दया करुणा करना, पर अहंकार ना करना, सुख दुख में समान भाव रखना और अपने ऊपर अपराध करने वाले को सदैव क्षमा करना। दिखते सुंदर हैं भोग, लेकिन बहुत कटु दुखदायक है, विषम है। फंसा दिया इस बुद्धि ने, बहुत दुष्ट है, ये राक्षसी है बुद्धि। जब तक प्रभु के चिंतन में नहीं लगती तब तक ये आसुरी बुद्धि बनी रहती है। हमारी बुद्धि किसी भी माता बहन पर जब दृष्टि जाती है तो भोग बुद्धि हो जाना ये राक्षसी बुद्धि है। रक्षा करो, रक्षा करो, हे राधा कृष्ण हमारी रक्षा करो, ये बुद्धि माताओं बहनों के प्रति राक्षसी भाव को प्राप्त हो रही। और यही सत्य है। हमारी जो बुद्धि जैसी होती है हमको सामने वैसा ही दृश्य दिखाई देता है। जो केवल प्राणों के ही पोषण में लगा हुआ है, केवल इंद्रिय सुखों के ही भोगने में लगा हुआ है, वो असुर भाव को प्राप्त है, वो राक्षसी बुद्धि है। ये जो बुद्धि निश्चय कराती है ना, बहुत गलत निश्चय कराती है, इसमें सुख, इसमें सुख, इसमें सुख, धिक्कार है। कृपा से दिव्य मानव देह प्राप्त करके दिव्य आध्यात्मिक सुख प्राप्त करने की लालसा रखनी चाहिए, ना कि भोग दृष्टि से देखना चाहिए। जब काम अपना अधिकार जमा लेता है हृदय में तो क्रोध का तांडव शुरू हो जाता है, नाक में गुस्सा रहता है, छोटी छोटी बातों में वो अपने पूज्य जनों को भी कटु वचन, कठोर व्यवहार, हिंसादि भी कर सकता है। ये क्रोध बहुत बड़ा अनिष्टकारी, कभी किसी का क्रोध से मंगल नहीं हुआ। क्रोध को क्षमा के द्वारा नष्ट करना चाहिए। नाम जप से ऐसा धैर्य धारण करना चाहिए जो आपके प्रति अपमान की क्रिया, प्रतिकूल क्रिया, तिरस्कार क्रिया, अहित क्रिया करे, उसको भी क्षमा कर दो। अगर गृहस्थ हो तो अपनी पत्नी के सिवा सर्वत्र जननी भाव हो, पूज्य भाव हो, प्रियाजू की सब सखियां हैं या स्वयं जगत अम्बा इन रूपों में विराजमान है, ऐसा पवित्र भाव करो। जैसे हम अपने घर में जवान बहन, जवान बेटी, जवान परिकर के साथ रहते हुए कभी दोष बुद्धि नहीं होती, कभी ये भाव ही नहीं आता ये स्त्री है, मेरी बहन, मेरी बेटी। ऐसे ही चराचर जगत का भाव बन जाए तो हमारी बुद्धि शुद्ध हो जाए। किसी भी व्यक्ति का छिद्रावेषण करना, इसमें क्या दोष है, ये देखने का अधिकार केवल गुरु को है या पूज्य जनों को है, वो भी अपने निज शरणागतों के, अन्य के नहीं। और वो भी उसे निर्दोष करने के लिए, निंदा या अपमानित अवहेलना करने के लिए नहीं। किसी भी प्राकृतिक वस्तु को लेकर के जो अहम वृत्ति प्रकट होती है उसे मद कहते हैं। ये मद नष्ट करने वाला होता है। जब मद होता है तो उसे कुछ सुहाई नहीं देता है, क्या करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए, ऐसा अहंकारी पुरुष निर्णय नहीं कर सकता। वो तो पवित्र बुद्धि वाला निर्णय करता है। इसलिए अहंकार सर्वथा त्याज्य है, क्योंकि ये समस्त संस्कृति का मूल और दुख ही इससे प्राप्त होता है। और पिशुनता, दूसरे की चुगली करना, ये भगवत मार्ग में बहुत हानिकारक बात है। और दंभ, जो तुम्हारे जीवन में है नहीं उसे दिखावा मत करो। जो हृदय में है, जो वाणी में है, वही आचरण में होना चाहिए। अगर तीनों का मिलान नहीं होता तो उसे दंभ कहते हैं। लोभ, धन का लोभ, नाना प्रकार के विषयों का लोभ, ये अगर मिटाना है तो नाम जप करना होगा। और अनर्थ है झूठ बोलना, झूठ बोलना बहुत सहज होता जा रहा है, इसीलिए भजन में बड़ी हानि। अब इससे ज्यादा क्या होगा, संसार में एक जगह ऐसी है जहां झूठ वैसे तो कहीं नहीं बोलना चाहिए, पर किसी भी कारण से गुरुदेव से तो बोलना ही नहीं चाहिए। अगर गुरुदेव से झूठ बोला तो गुरु से कपट, मित्र से चोरी, या हो निर्धन या हो कोढ़ी, इस जन्म में नहीं तो अगले जन्म में तुम्हें कुष्ठ रोग होगा, गलित कुष्ठ होगा, या फिर ऐसी दरिद्रता को प्राप्त होगे कि जो जीवन भर महान कष्ट देता रहे। अगर आप झूठ बोल करके पैसा कमा रहे तो परिवार में अशांति, क्लेश, दुख, नाना प्रकार की रोग विपत्तियां घेर लेंगी। सत्य मार्ग पर चलो। जिस समय दंड विधान लागू होता है तब लगता है कि कभी कोई जिंदगी में पाप ना करे। जब शरीर पीड़ा से युक्त, मन खिन्न, नाना प्रकार की विपत्तियां घेर लेती हैं, बड़ी अव्यवस्थाएं, तब उस जीव को लगता है मृत्यु हो जाए तो अच्छा। तो क्या होगा, मृत्यु हो जाने पर तुम कोई सुविधा में पहुंच जाओगे क्या? भारी दुख। मृत्यु के बाद कोई सुख? अरे सुख तो इस मनुष्य शरीर में है। इस मनुष्य शरीर से परमात्मानंद प्राप्त कर सकते हो, अखंडानंद प्राप्त कर सकते हो, भगवत प्रेमानंद प्राप्त कर सकते हो। भूल गए विषयानंद में और जब विपत्ति आई तब मृत्यु को मनाने लगे। श्री जैमिनी जी ने एक दिव्य पक्षी उनके सामने प्रकट हुआ। ब्रह्म ऋषि किसी भी रूप में अपने जनों को उपदेश देने के लिए प्रकट हो सकते हैं। चैतन्य तेजोमय पक्षी। तो जैमिनी जी ने पूछा कि आपके दर्शन से ही लगता है कि आप त्रिकालज्ञ हैं, तो आप हमें ये बता सकते हैं कि जीव ये दुर्गति को प्राप्त क्यों होता है? तो उस दिव्य पक्षी ने कहा, महर्षि, मैं आपके मन के संशय को देखकर ही पक्षी रूप धारण करके आया हूं। पूर्व काल में एक परम बुद्धिमान भृगुवंशी ब्रह्म ऋषि थे। उनके सुमति नाम का एक बहुत ही तेजस्वी पुत्र हुआ। जब वो बड़ा होने लगा तो वो शांत और जड़वत पागल, कुछ नहीं बोलना। जब उपनयन संस्कार यज्ञोपवीत हुआ ब्रह्म ऋषियों में होता है, तो पिता ने कहा, सुमते, आज तक मैंने तुमसे कुछ नहीं कहा, लेकिन अब तुमको गायत्री अध्ययन, मंत्र अनुष्ठान, वेदाध्ययन, ये सब करना होगा। भिक्षान्न से शरीर पोषण करो, गुरुकुल में वास करो, वेदों का अध्ययन करो, गायत्री अनुष्ठान करो, पूर्ण ब्रह्मचर्य, ब्रह्म तेज संपन्न हो, फिर गृहस्थाश्रम में प्रवेश करो और उत्तम धर्म का अनुष्ठान करके भगवत प्राप्ति करो। बेटा, तुम इन नियमों का पालन करो तो तुम्हें ब्रह्म की प्राप्ति होगी। कौन सा शोक है जो तुमसे तुमको बोलने नहीं देता? मैं तेज से बता रहा हूं कि तुम साधारण जीव नहीं हो जो हमारे पुत्र बने हो, तुम्हारे ब्रह्म तेज से, पर तुम पागल जैसे रहते हो, एक भी शब्द नहीं बोलते हो। जब अनेक बार कहा तो सुमति जी कुछ नहीं बोले। पिता ने स्नेहवश फिर कहा, बेटा तुम छल मत करो, मुझे पता है तुम बोल सकते हो और तुम ज्ञानी महात्मा हो। जब बार बार कहा तो सुमति ने हंस दिया और उसका पिताजी, ये जो आप उपदेश कर रहे हैं ये बहुत बार बहुत जन्मों में कर चुका हूं मैं। मैं उस तत्व को प्राप्त हो चुका हूं जिसके जानने के बाद कुछ जानना बाकी नहीं रहता। इसीलिए मैं जड़वत पागल आचरण करता हूं कि आप हमको ये ना समझ पावें कि मैं आपका पुत्र बहुत विद्वान या बहुत ज्ञानी हूं। मैं त्रिकालज्ञ हूं, मुझे, मुझे तीनों कालों का ज्ञान है। मैंने बहुत से शास्त्रों का ज्ञान प्राप्त किया, वो अक्षरशः मुझे सब भगवत कृपा से स्मृति में व्याप्त है। हर कला में मैं प्रवीण हूं, शिल्प कला आदि सब कलाओं में प्रवीण हूं। इस समय मैं आपके और अपने दस हजार जन्म तक को देख रहा हूं। स्वाभाविक खेद, क्षय, क्षोभ, ये हमें स्पर्श भी नहीं कर सकते। संतोष, आनंद वृद्धि, ये सदैव हमारे हृदय में होती रहती है। शत्रु मित्र, इनका मुझे भान भी नहीं, सब में एक ब्रह्म व्याप्त है, ये अनुभव है। पिताजी, आप पत्नी और पुत्र के संयोग वाले हैं, आप मुझे पुत्र भाव से देख रहे हैं। अनेक बार तुम हमारे बेटा बन चुके हो। वो तो बहुत आश्चर्य में हो रहे कि अभी तक तो बोला नहीं, बोला तो इस कोटि का बोला। तभी भगवत ऋषि जी कहते हैं, हर समय मौन रहे, बोले ना बोले तो हृदय की ग्रंथि खोले, जड़ चैतन्य का भेद मिटा दे, वो महाभागवत होता है। पिताजी, मैंने हज़ारों बार महान से महान सुख और महान से महान दुख भोगे हैं जो मेरी स्मृति में है। लाखों माताओं के गर्भ में विष्ठा और मूत्र के बीच में मैं पला हूँ, मुझे याद है। अपने लोगों को इसी जन्म का याद नहीं है। मैंने बचपन, जवानी, बुढ़ापा सबको देखा है। मैं हर योनियों में गया हूँ। मुझे हर योनि का पशु, मृग, कीट, पक्षी, मनुष्य, स्त्री, देवता सब बना हूँ। प्रसन्नता से हृदय भर गया पिता का कि मेरा जो अनुमान था कि तुम कोई बहुत बड़े महात्मा हो, तेजस्वी, तुम पागल का केवल स्वांग कर रहे हो, ये सत्य हुआ, मैं धन्य हुआ जो तुम्हारे जैसा पुत्र प्राप्त किया। उन्होंने विस्मय से गदगद वाणी में कहा, बेटा, ये ज्ञान तुमको कहाँ से प्राप्त हुआ? मैं भी तो साधना करता हूँ, मैं भी ब्रह्म ऋषि हूँ। तुम जड़ता का स्वांग कर रहे थे, इतने बड़े ज्ञानी महात्माओं कि तुम्हें दसियों हज़ार वर्ष जन्म की बात याद है। फिर तुम जड़ता का भाव धारण करके मेरे यहाँ जन्म क्यों लिया? जब इतने सिद्ध हो तो तुम्हें मुक्त हो जाना चाहिए। क्या किसी मुनि का साफ है या देवता का साफ है जो तुम हमारे यहाँ पुत्र हुए? मैं ये रहस्य जानना चाहता हूँ, बड़ा कौतूहल है मुझे। पुत्र ने कहा सुमति जी ने कि पिताश्री, पूर्व जन्म में मेरे साथ जो घटना घटी जिसके कारण मैं जन्म लिया वो मैं तुम्हें बताता हूं। पूर्व काल में मैं निरंतर परमात्मा का ध्यान करने वाला महात्मा था, समस्त अष्टांग योग से सिद्ध, निरंतर भगवत अभ्यास में लगे रहना, संत पुरुषों का ही संग करना, अपने स्वभाव विचार परायण रखना और तत्वमसि इस महावाक्य की स्थिति प्राप्त करना। परमात्म तत्व में मेरी हर समय अभ्यास से स्थिति हो रही थी। बड़े बड़े साधक मेरे शिष्य बनने लगे। मैं बड़े बड़ों का प्रश्न का संदेह निवारण करता और मैं आचार्य पदवी पर बैठ गया। पर मेरा एकांत सेवन, भगवत चिंतन, इस पे बाधा पड़ गई। किंचित बचा हुआ अज्ञान मेरे अभ्यास में बाधा डालने लगा। मेरा ब्रह्म भाव में जो रति हो रही थी पलट गई, हो रही थी, पूरी हुई नहीं थी। अगर हो गई फिर नहीं पलट सकती, जैसे भुना हुआ चना दोबारा नहीं जग सकता। मेरा एकांत सेवन नष्ट होने लगा, मेरे सद्भावनाएं नष्ट होने लगी और मैं संभल नहीं पाया और प्रमाद स्थिति में मेरी मृत्यु हो गई। पर मैं सत्य में जीवन व्यतीत किया था, उसके प्रभाव से मुझे पुनः ब्रह्म ऋषि कुल में ही जन्म हुआ और मैं पुनः ही ब्रह्म ऋषि। अब मैं किसी को उपदेश नहीं करूंगा, इसीलिए मौन रहता हूं पागल जैसा। ना चेला बनाऊंगा ना किसी को उपदेश करूंगा। इसीलिए पिताजी पूर्व जन्म के अभ्यास में मैं जितेंद्री था, इसलिए अब भी मैं जितेंद्री ही हूं। केवल प्रमाद स्थिति आ गई, चिंतन में प्रमाद, बहुत सावधानी। अब भविष्य में मेरा जन्म नहीं होगा क्योंकि मैं सावधान हूं, अब प्रमाद नहीं होने दूंगा। मैंने जो दूसरों को ज्ञान दिया था उस ज्ञान का कहीं ना कहीं मुझे अहंकार आ गया, इसलिए प्रमाद स्थिति आ गई। मैंने जो दूसरों को ज्ञान दिया था, ये ज्ञान देते समय नहीं होना चाहिए कि मैं उपदेश कर रहा हूं, मैं उत्तर दे रहा हूं। सच्ची नहीं, वो श्री भगवान अंदर से बोल रहे हैं। हृदय मंदिर भगवान का है, साउंड ये दिखाई दे रहा है, वो अंदर से भगवान बोल रहे हैं। जो उत्तर दिया वो मैं भी सुन रहा हूं, मैं उत्तर देने वाला नहीं हूं, मैं भी श्रोता ही हूं। उत्तर देने वाले श्री भगवान जगत गुरु जो सबके हृदय में बैठे हैं, वही कथयन्ति च माम नित्यम तुष्यन्ति च रमन्ति च, इसकी योग्यता प्रदान कर रहे हैं, वही अंदर से कथन करवा रहे हैं, वही उसी में रमण करवा रहे हैं, वही सुनवा रहे हैं। जो सत चिंतन करता है वो कभी व्यर्थ नहीं जाता। उसके प्रभाव से मुझे आगे कोई साधना नहीं करनी पड़ी और मुझे तत्वबोध हो गया। यही खास बात होती, मैं ब्याज सहित भजन मिलेगा। सौ बार राधा राधा बोला है तो अगले जन्म में एक सौ एक बार से शुरू होगा, निन्यानवे से नहीं। मैं त्रिकालज्ञ हूं, अपना परिचय बता रहे हैं। और ये तीनों कालों का ज्ञान साधारण धर्मों के पालन से या कर्म कांड से इनसे नहीं प्राप्त होता है। ये भगवत चिंतन, ब्रह्म चिंतन से प्राप्त होता है। पिताजी, मैं जन्म से ही संन्यासी हूं, मुझे ये शिक्षा की अब जरूरत नहीं कि आप ब्रह्मचर्य धारण करो, आप जाओ एकांत सेवन करके फिर गृहस्थाश्रम, फिर वानप्रस्थ, फिर संन्यासी। मैं जन्म सिद्ध संन्यासी हूं, मेरे से चूक हो गई, जरा सी चूक में जन्म हो गया। खास बात देखो, चूक कहाँ हुई है। और जब भगवान की शरण में होता है तो भगवान कह रहे अंतिम चूक को मैं सुधारता हूं। इसीलिए सर्वश्रेष्ठ भगवान की भक्ति है, शरणागति है। भगवान नाम, इसीलिए हम नाम जप की महिमा को बार बार गाते हैं। मैं क्या हूं इसको छोड़ो, आप क्या है प्रभु, मैं समझ गया। राधा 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 राधा, परम पद मिल गया। अगर आप कोई प्रश्न करें और मैं आपको उत्तर दे देता हूं तो पिता ऋण से मैं मुक्त हो जाऊंगा अभी, पितृ ऋण से, क्योंकि आपका ऋण है। मैं संन्यास धर्म से युक्त, मुझे आपकी किसी शिक्षा की जरूरत नहीं। आप कोई प्रश्न करें और मैं आपके प्रश्न का उत्तर दे देता हूं तो पितृ ऋण से मुक्त हो जाऊंगा। बहुत आनंदित हुए कि ऐसा सर्वज्ञ हमें पुत्र मिल गया। तो उन्होंने कहा कि ये संसार में जन्म ग्रहण करने के संबंध में हम जानना चाहते हैं, ये जन्म क्यों होते हैं? उनका पिताजी, मैं तत्वबोध संपन्न हो चुका हूं, इसलिए पूर्ण, मैं बार बार इसलिए कह रहा हूं कि मेरे पर श्रद्धा करना मेरी बात पर। ये क्षण भंगुर संसार चक्र रहट की तरह चल रहा है, जैसे झूला देखा है ना, ऐसे आकाशी झूला, वो, वो वाला नीचे आया फिर ऊपर गया, मध्य गया, ऐसे पुनरपि जननम पुनरपि मरणम पुनरपि जननी जठरे शयनम, ऐसे चक्र चल रहा है।
शरीर में जो गर्मी या पित्त है वो तीव्र वायु से प्रेरित होकर जब अत्यंत कुपित होता है, उस समय बिना ईंधन की उद्दीप्त हुई अग्नि की भांति बढ़कर मर्म स्थानों को विदीर्ण कर देता है। उसके बाद उदान नामक वायु ऊपर की ओर उठता है, खाए पिए हुए अन्न जल को नीचे की ओर जाने से रोक देता है और आपत्ति की अवस्था में उसी को प्रसन्नता रहती है। जो जल, अन्न एवं रस का दान किया हुआ है, भगवान नाम जप किया हुआ है, तो ये जो विपत्ति स्थिति आती है मृत्यु के पहले, जो सहज मृत्यु होती बिना घटना के, तो जिसने कभी दूसरों को भूखों को भोजन पवाया है, प्यासे को जल पिलाया है, किसी की भारी दुख में सम्मिलित होकर दुख निवृत्ति की है और भगवान नाम जप, तो ऐसी स्थिति को वो सह पाता है। उस समय भी गंभीर मुद्रा में वो भगवान का स्मरण उस दुख से विक्षिप्त होकर नहीं छोड़ता। वो पवित्र अंतःकरण वाला उस भारी कष्ट अवस्था में भी भगवान नाम स्मरण। जो पुरुष कभी झूठ नहीं बोला, जो कभी किसी से झगड़ा नहीं करवाया, ध्यान दीजिए, कहा है कई बार सत्संग में कि जो भगवत मार्ग का पथिक है उसकी जब मृत्यु होती है तो जन्मत मृत दुषा दुख हो ये नहीं होता। जैसे विशाल हाथी के गले से फूलों की माला टूट जाए उसे पता भी न चले, तो कह रहे हैं उस समय उसके हृदय में एक अद्भुत सुख प्रकट होता है और वो सुख पूर्वक शरीर छोड़ता है, सुखपूर्वक मृत्यु को प्राप्त होता है, सुखपूर्वक मरना, आनंद पूर्वक। जैसे स्वप्न, स्वप्न में इस शरीर का भान नहीं रहा, नहीं रहता, सैया में पड़ा है, ऐसे स्वप्नवत शरीर छूटा और वो जो देवता की जिस इष्ट की आराधना की वो वहीं प्राप्त हो जाता है जाकर। पर ये साधारण नहीं है सुखपूर्वक मृत्यु होना। जो सात्विक आहार करता है, गुरु सेवक होता है, कभी किसी की निंदा नहीं करता है, उदार वृत्ति होती है, जो गुण गंभीर स्वभाव वाला होता है, भगवान का आश्रय लिए होता है, वो अंतिम समय सुखपूर्वक मरता है। भाई जी कैसे गए? जैसे कोई गाड़ी में चढ़ने जा रहा हो, सबसे ऐसे मिलके गए। तो हे पिताश्री, जो मनुष्य कामना से युक्त होकर के, क्रोध से युक्त होकर, द्वेष से युक्त होकर अपने धर्म का त्याग कर देता है, शास्त्र की गुरु की आज्ञा का पालन नहीं करता है, वो मृत्यु के समय भयानक दुख को प्राप्त होता है। उस समय सब चतुराई विस्मृत हो जाती है। अब उस समय क्या आएगा चिंतन में, वही बनना पड़ेगा जो आ जाएगा। जिन्होंने जीवन में किसी की भी मृत्यु का अवसर समय, तभी कहते हैं ये लाभ एक बार जरूर सब ले। आसपास कोई पशु पक्षी मनुष्य मरणासन में हो, उसके पास जाके नाम सुना दो। एक बार हमने कहा था कि एक छोटी सी बैग सबके पास कपड़े की होनी चाहिए, जिसमें चरणामृत, रज, जपमाला, चतुरासी जी, सेवकवाणी, सुधानिधि, ये हमारी सामग्री हमारे पास है। कभी भी प्राण निकले तो है। आजकल तो लोग इतने बेपरवाह हैं कि सामने कोई तड़प रहा है, एक्सीडेंट हो गया है तो वीडियो ज़रूर बना लेंगे खिड़की खोल के और गाड़ी बढ़ा के निकल, कौन झंझट में फंसे। तो तुम जब फंसोगे तो तुम भी ऐसे तड़पोगे। ऐसा नहीं, प्राप्त सेवा का तिरस्कार करने वाले को दंड मिलता है। प्राप्त सेवा तुमने देखा, इसको ज़रूरत है मेरी इस समय, भूल जाओ सारे कार्यों को और अपने स्वार्थ को कि तुम्हारे साथ व्यवहार क्या होगा। उसको तत्काल गोद में उठाओ, गाड़ी में बैठो, अस्पताल ले जाओ, जो होगा बाद में देखा जाएगा। पहले प्राप्त सेवा का पालन करो, प्राप्त सेवा का त्याग नहीं करना चाहिए। जो लोग झूठी गवाही देते हैं, जो पैसे के बल से दूसरों को, जो निर्दोष हैं उनको दंड दिलाते हैं, दोषियों को मुक्त कर देते हैं, चाहे कोई भी हो, जो बुरी बातों का उपदेश देकर भोले भाले लोगों को फंसाते हैं, जो शास्त्र और संतों की निंदा करते हैं, उनका जब मृत्यु का समय आता है तो भयानक दुख होता है और उस दुख के समय उनकी दुर्गति का रूप सामने होता है। सुअर, कुत्ता, राक्षस क्या बनना है, वही सामने आया और वही उनकी योनि प्राप्त होगी। फिर वो तड़पते हुए मृत्यु को प्राप्त होते हैं। और ऐसे लोगों की मृत्यु जब होने को होती है तो यमराज के बहुत ही क्रूर स्वभाव वाले, बहुत ही जहां दया नाम की वस्तु नहीं, ऐसे क्रूर स्वभाव वाले हाथों में हथकड़ी लिए हुए और बड़ा भारी मुदगर, वो बड़े भयंकर, और उनके शरीर से दुर्गंध, देखने से ही मलमूत्र छूट जाए, ऐसे भयंकर, और उसी को दिखाई देते हैं जो मरणासन होता है। यमदूतों की दृष्टि पड़ते ही वो शरीराहंकारी जीव कांप पड़ता है। अब बोलने की हिम्मत नहीं, कफ पित्त वायु सब बिगड़ चुका है, कोई सहयोग देने वाला नहीं, सांस भी नहीं ली जा रही। अब उसका चित्त वहीं भ्रमण करेगा, मेरा पुत्र बचा ले, मेरी पत्नी बचा ले, मेरा परिवार। भगवान की तो याद जीवन में की नहीं, तो अब भगवान की अगर याद की होती तो ऐसी दुर्दशा नहीं होती। अब वो चीखने की कोशिश करता है पर आवाज नहीं निकलती, एक शब्द भी नहीं निकल, बार बार प्रयास करता है कोई मेरी रक्षा कर ले। इन भयावन दो यमदूत होते हैं, उसका मल निकल जाता है भयवश, मूत्र छूट जाता है, मुख सूख जाता है, आंखें पलटने लगती हैं, सांस ऊपर को उठने लगती है, देखने की शक्ति नष्ट हो गई, भारी वेदना तड़पता हुआ वो शरीर को छोड़ता है। मन, बुद्धि, चित्त, अहंकार, पांच ज्ञानेंद्रियां, पांच कर्मेंद्रियों सहित उस शरीर में पैक कर दिया गया। उसका नाम यातना देह है। अब उसको शरीर से ले जाते हैं, यातना देह से। स्थूल देह तो यहीं छूट गया, सूक्ष्म शरीर, कारण शरीर पैक कर दिया गया यातना देह में, जैसे स्थूल शरीर में स्थूल शरीर छूट रहा, यातना देह मिली, वो सूक्ष्म होता है। अब ये माता पिता का गर्भजनित देह नहीं है, ये दंड विधान वाला है।
ये कर्म जनित होता है, इसे यातना देह कहते हैं। यमराज के दूत फांसी लगाते हैं गले में, जैसे कुत्ते के नहीं डाली जाती ऐसे, और पीछे से मुदगणों की मार और घसीटते हुए ले जाते हैं। पीछे से ऐसी मार कि वो चीखता है, चिल्लाता है, पूरा अनुभव जैसे स्थूल शरीर में ठीक वैसे ही, उसमें मरना नहीं होता, बस एक खास बात होती है, क्योंकि स्थूल शरीर में मरना होता है, सूक्ष्म शरीर, कारण शरीर जो यातना दे में उसमें मरना नहीं होता। दक्षिण दिशा की ओर उसे दौड़ाते हुए, मारते हुए पीछे से ले जाते हैं, और तप्त बालू, आग जैसी तपती हुई बालू, जैसे यहां कुश होते हैं ऐसे लोहे के कांटे होते हैं, उस पे चलना, कांटे फैले हुए हैं, कहीं लोहे की बड़ी बड़ी कीलें गड़ी हुई हैं, कहीं लोहे की कंकरीली ऐसी भूमि, लोहे के ऐसे सैकड़ों कांटे जैसी गुखरू जैसी ऐसी डाल दी गई है लोहे की, और अत्यंत कठोर, जब उसमें पैर रखते हैं भारी कष्ट, और पीछे से मार, वहां दया नहीं है। कहीं आगे भूमि आग जैसी जलती हुई, कहीं सैकड़ों गड्ढे जिनमें गिरा गिरा करके मारते हुए ले जाते हैं, और सूर्य भगवान इतने नजदीक से ताप देते हैं कि आग लगती है, वो सूर्य की किरणों से जलता है। ऐसे यमराज के उस मार्ग में घसीटते हुए यमराज के दूत ले जाते हैं, यमपथ, और बीच बीच में दूत उनको कठोर ताड़ना देते हैं, रोक रोक के, मरना है नहीं। जिस समय जीव को घसीट कर ले जाते हैं, सैकड़ों घुड़कियां मार, इस तरह का कष्ट हो। अभी ये ब्याज है, नरक नहीं पहुंचा, अभी तो यात्रा है, बिना किसी सवारी के यात्रा होती है 48 मिनट दो घड़ी में। जो मनुष्य यहां छत्र दान किया है किसी को, श्री जी को, बिहारी जी को, गुरुजनों को, आचार्य जनों को छत्र दान किया, तो जब वो जाता है तो ऊपर के ताप से बच सकता है, उसे वही छत्र मिलेगा। और जो किसी को पूज्य जनों को पादुकाएं दान की है, फिर उसको पादुका, अगर अन्न दान किया है तो रोक के भोजन, ये मोक्ष नहीं, कल्याण नहीं, दान पुण्य से नहीं होता। ध्यान दीजिए। हाँ, उस भारी संकट के समय में तुम्हें भोजन मिल जाएगा, पौशाला खोला, पानी पिलाया तो तुम्हें पानी मिल जाएगा। और जो मूर्ख यहां आकर के ये सब नहीं किया तो जाना उसको भी यमपुरी है। भजन के बिना यमपुरी से नहीं बच सकते दान पुण्य करके। अवश्य में भोक्तव्यम कृतम कर्म शुभाशुभम, इसीलिए समझ लो, सो, सोचते हो कि हमने दान पुण्य कर दिया, अब हमारे लिए विमान आएगा परम पद का, जाना नरक ही पड़ेगा। बारी मथे घृत होए बरु ताते बरु तेल, बिनु हरि भजन न भवतरी या सिद्धांत पेल। भजन के बिना नहीं, इसलिए कह राधा राधा राधा। अब इस प्रकार की यात्रा अनेक प्रकार से कष्ट भोगता हुआ पाप पीड़ित जीव धर्मराज के नगर में पहुँचा। अब वहाँ सेकंड के कम हिस्से में हिसाब हो जाता है। ऐसा थोड़ा क्या नाम है, कहाँ से लाए हो, क्या क्या किया, ऐसा नहीं, एक सेकंड के कम हिस्से में बहुत लाइन लगी हुआ। यम यातना के शरीर में भारी कष्ट भोगता हुआ जीव, दाह का अनुभव करता हुआ, कांपता हुआ, भयंकर वेदना से युक्त सामने खड़ा हुआ। देखते ही निर्णय हो गया। अब वहाँ से उसको उसके कर्म के अनुसार नरकों में ले जाया जाता है। अब वो मृतक जीव जो जो सुविधाएँ दान की थी वो उसे कुछ दिन के लिए वहाँ सैया मिल गई, भोजन मिल गया, विश्राम मिल गया। कुछ दिन के लिए भाई बहुत होश में दान पुण्य के भरोसे मत रहना। अब जब वो पुण्य खत्म हुआ उनका, तो यमदूत उनको साथ लेकर गए। बारह दिन तक उसको पुण्यों के भोग का अवसर मिलता, तभी तक तेरहवीं तक कहते हैं जीव को नरक की गति नहीं दी जाती। बारह दिन के बाद, बारह दिन तक वो अपने घर के वालों के दिए हुए पुण्य आदि जो उसको भोगता है। फिर जब पिंडदान हो जाता है तेरहवीं, काजल की राशि के समान, जैसे काजल के पहाड़ ऐसे यमदूत हैं कि ऐसे पचका दे तुम्हें, ऐसे नींबू जैसे नहीं निचोड़ा जाता, ऐसे निचोड़ दिए फिर छोड़ दिए, फिर वो जी गया, फिर निचोड़ दिए। अब बोले दस हजार वर्ष तक यही करना है उसको। अब दस हजार वर्ष तक वो ऐसे करता रहे, क्या दुर्दशा। तभी हरिवंश महाप्रभु कहते हैं, रस सिद्धांत का वर्णन जब करते हैं तो कहते हैं जैसी हरिवंश नरक गति दुर्भरी, बहुत कठिन है नरक की गति। अब जो यहाँ पराये पुरुष से रति करती है, अपने पति को धोखा देकर, जो अपनी पत्नी को धोखा देकर दूसरी पराई स्त्री से पतिवंचक पर पति रति करई, रौरव नरक कल्प सत परई। ऐसे ही पुरुष को, ऐसे स्त्री को। रौरव का बड़ा भयानक स्वरूप है। रौरव नरक की लंबाई चौड़ाई दो हजार योजन है। अंगार राशि बिछी हुई है, आगों की अंगार राशि। वो जेल की वर्दी, यातना देह नरक की वर्दी, धधकती आग में आ, वो जल रहा है, चीख रहा है, पग पग पर भुन भुन कर गिर रहा है, न मूर्छा न मरण, रात दिन चीखता रहता है, जलता रहता है। दौड़ना है अट्ठाईस हजार किलोमीटर, बस उसी में दौड़, आनंद लीजिए। कितने दिन? बोले सहस्त्रों वर्ष, एक दो वर्ष नहीं, सहस्त्रों वर्ष। ऐसे पापियों की शुद्धि नरक में की जाती है। पीछे जो हो गया सब राधा राधा, भगवान के वचन कभी मिथ्या नहीं होते। श्री भगवान ने कहा है, सर्वधर्मान परित्यज्य मामेकम शरणम ब्रज अहम त्वाम सर्व पापेभ्यो मोक्षयिष्यामि मा शुचा। मैं सब पापों से मुक्त कर दूँगा। भगवान की शरण में होके खूब नाम जप करो, लेकिन ये जो गंदी बातें हैं मत देखो, मत बोलो, मत सोचो, मत करो, नहीं ये बाधा पहुँचा देंगी। एक ब्रह्मज्ञानी महात्मा सुमति पूर्व में शिष्य बना करके प्रमाद स्थिति को प्राप्त होने के कारण एक जन्म और लेना पड़ा। इसलिए छोटो छोटी छोटी गलती में चूक हो जाती, फिर भयानक पापाचरण रूपी गलती करके कौन भगवत प्राप्ति कर पाएगा। इसलिए सावधान, पाप उसी के नष्ट होते हैं जो अबलो नसानी अबना न सही आज तक किया आगे नहीं करूँगा, वही पवित्र होता है। तो ये संकल्प लो, ये नियम लो, ये भगवान से प्रार्थना करो कि हमारे द्वारा किसी का अहित न हो, किसी का अमंगल न हो। हर जीव जीना चाहता है, हर जीव सुखी होना चाहता है, तुम उन्हीं जीवों को दुख देकर कैसे सुखी हो सकते हो। इसलिए सावधान, अपनी जीभ को संभालो, अपनी जनेन्द्री को संभालो, अपनी बुद्धि को संभालो, खूब नाम जप करो। शेष चर्चा आगे। श्री राधा वल्लभ लाल की।